किसानों और सरकार के बीच जो गतिरोध बना हुआ है उसको तोड़ने की सरकार लगातार कोशिश कर रही है और चौथे दौर की मुलाकात सरकार से होनी तय है। इस बीच जो किसान इन तीन बैठकों में, पहले की बैठकों में शामिल रहे हैं, उन्होंने आज शरद पवार से मुलाकात की है। इस वक्त हम NCP के बड़े नेता शरद पवार के घर के बाहर खड़े और हमारे साथ दो किसान महासंघ से ताल्लुक रखने, रखने वाले लोग हैं जो सरकार की बैठकों में शामिल रहे हैं और चौथी बैठक में भी शामिल रहेंगे, संदीप गिड्डे और शंकर जी। संदीप साहब, आपने शरद पवार से मुलाकात की है, क्या बातचीत हुई है?
देखिए, लास्ट थर्टी थ्री दिन से महाराष्ट्र की तरफ से हम यहाँ पे दिल्ली में आंदोलन में शामिल है और जैसे कि उन्होंने भारत बंद में भी समर्थन दिया था, पार्टी जो है शिवसेना है, राष्ट्रवादी है, ये आंदोलन को हमारे महाराष्ट्र में समर्थन दे रही है। तो चूँकि आभार व्यक्त करना जायज़ था, हमने उनका आभार व्यक्त किया। जैसे कि महाराष्ट्र का कंट्रीब्यूशन क्या है, शरद पवार जी ने पूरा आंदोलन का जायज़ा लिया और ये आंदोलन पूरे देश का है, तो वो इस हिसाब से कौन-कौन सी संगठन है, कौन-कौन से संगठन सरकार को जाके मिल के इस आंदोलन के खिलाफ कानून के पक्ष में बात कर रहे हैं, इसका भी जायज़ा उन्होंने ले लिया। और तीस तारीख की बैठक जो है वो बैठक कैसी रहेगी, क्या रहेगी, उसके बारे में उन्होंने पूरा बैठक में जायज़ा लिया, पूरे विस्तार से बैठक हुई और तीस तारीख तक सरकार की तरफ से कुछ नहीं निकल के आता है तो विपक्ष की तरफ से यूपीए के सभी जो पार्टी दल है उनको पवार साहब बोले कि हम आह्वान करेंगे कि पूरे ताकत के साथ में रास्ते पर ये आंदोलन के जन आंदोलन बनाया जाए और रास्ते पर ये उतर के आए, सपोर्ट में, समर्थन में आए।
जो आपसे बातचीत हुई है शरद पवार साहब की, बड़े नेता हैं महाराष्ट्र के, देश के बड़े नेता हैं, इस पूरे मुद्दे पर उन्होंने नजर बनाया हुआ है। अगला रुख नहीं बताया कि अगर बात कल नहीं बनी तो क्या होगा आंदोलन के अलावा?
देखिए, आंदोलन जो हमारा जो है संयुक्त किसान मोर्चा का, ये आंदोलन तो हमारा तब तक चलते रहेगा जब तक ये तीनों कानून रद्द नहीं होते, MSP गारंटी कानून लागू नहीं किया जाता। और विपक्ष की तरफ से यूपीए के सभी घटक दल जो है पूरे देश में इस जन आंदोलन के समर्थन में रास्ते पर उतर आएंगे।
इसी तरह की मीटिंग भी बुलाने की बात कही है यूपीए के तमाम घटक दलों की।
हाँ, उन्होंने वो बात कही है कि जैसे कि कल बेनतीजा हो जाती है अगर बैठक, हाँ। उन्होंने भी बोला कि मुझे भी सरकार की तरफ से उम्मीदें हैं कि सरकार इसमें कुछ हल निकल के आएंगी, क्योंकि ठंड में किसान बैठा है और हल निकलना चाहिए सरकार ने भी, लेकिन अगर हल नहीं निकलता है तो हम भी जल्द से जल्द बैठक करेंगे, ऐसा उन्होंने बताया है।
ठीक है, आपने भी मुलाकात की है, क्या बातचीत हुई आपसे, क्या कुछ अलग से कहा?
नहीं, पवार साहब ने यही कहा, अगर 30 तारीख तक कुछ हल नहीं निकलता तो ये जायज़ है कि जैसा कानून रद्द करना है या बनाना है, उसमें कुछ प्रावधान लाना है तो हाउस के अंदर लाना है। हाउस के अंदर किसान तो नहीं जा सकता, किसान तो रास्ते पे है, तो हाउस के अंदर किसान का प्रतिनिधित्व ये अपोजिशन नहीं करेगा और अपोजिशन का सबको इकट्ठा करके पवार साहब ने आश्वासित किया कि सब किसान के साथ और पक्ष में खड़े रहेंगे 30 तारीख के बाद।
तो आ, किसानों के मुद्दे पर बैठक होनी है, सरकार लगातार इस पर नजर बनाई और विपक्ष की नजर भी लगातार इस बैठक पर है और कल की बैठक के बाद सरकार के रुख क्या होगा उस पर विपक्ष भी अपनी रणनीति तय करेगा और इसी के तहत किसान संगठनों से लगातार ये नेता मुलाकात भी कर रहे हैं। कैमरा पर्सन सुनील के साथ विपिन चौबे, TV9 Bharatvarsh, दिल्ली।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।